अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Hyderabadi khatti daal, जो बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी दाल बनती है। ये बहुत ही इजी और क्विक दाल की रेसिपी है। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले हम दाल लेंगे। तो हमें तीन से चार लोगों के लिए बनाना है, तो हमने तीन चौथाई कप दाल ली है। आपको जितने लोग के लिए बनाना है आप उतनी दाल लें। तो यहाँ पे मैंने तीन चौथाई कप दाल लिया है। इसे हम धो लेंगे और करीब आधे घंटे से एक घंटे के लिए हम इसे भिगोने के लिए रख देंगे। थोड़ी सी इमली को भी हम सोख करके रखेंगे। तो थोड़े से गर्म पानी में इसको हम भिगा देंगे। बग़ैर बीज वाला ये इमली है, तो करीब दो टेबल स्पून के करीब ये इमली ली है। दाल को करीब एक घंटे के लिए हमने सोख कर लिया है और अब इसका जो हमने पानी था उसको धो करके हमने फेंक दिया है। अब हम एक कुकर लेंगे, इसमें ये दाल डाल देंगे। तीन कप इसमें पानी डालेंगे, या जितना आपको गाढ़ा या पतला रखना हो आप उतना इसमें पानी डाल सकते हैं। तीन चौथाई कप दाल के लिए हमने सात सौ पचास एम एल पानी डाला है। अब इसमें तीन चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से अपने। तीन चौथाई चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। दो से तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डालेंगे। कुछ कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, या जितना आपको स्पाइसेस में पसंद है कम ज़्यादा आप इसमें मिर्ची डाल सकते हैं। अब चम्मच से इस तरह से हम हल्का सा चला लेंगे और इस कुकर का ढक्कन लगा करके करीब दो से तीन सीटी आने तक हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। तो एक सीटी आने के बाद हमने इसे स्लो आंच पे इसको हमने करीब पाँच से दस मिनट के लिए इसको पकाया है। करीब तीन सीटी आने के बाद हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। इसका प्रेशर अपने आप ख़त्म होने दिया हमने। उसके बाद हम ढक्कन खोल करके चेक कर लेंगे। इस तरह से हल्का सा चम्मच से ही इस तरह से मैश कर लेंगे दाल को, और ये दाल बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। इमली को अच्छे से मैश कर लेंगे, क्योंकि इसमें बीज नहीं है तो इस तरह से हाथ से ही मैश कर लेंगे। इसका पल्प निकाल लेंगे और इस पल्प को हम इसी में डाल देंगे दाल में। इमली के पल्प को डालने के बाद हल्का सा हम इसे एक बॉयल दे देंगे। एक उबाल इसमें आ चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसके लिए हम तड़का तैयार करेंगे। अब हम एक तड़का पैन लेंगे या हम दूसरे भगोने में या बर्तन में तीन टेबल स्पून के करीब सरसों का तेल गरम करेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम दो से तीन बारीक कटी हुई लहसुन की कली डालेंगे।
जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा, इसमें हम एक टीस्पून यानी एक छोटा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा हल्का सा चटक जाएगा, साथ में लहसुन भी फ्राई हो जाएगा। तब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने डालेंगे, एक डंडी करी पत्ता का डालेंगे, दो से तीन सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अब इसके बाद हल्के से ये तड़क जाए। अब इसमें हम ये दाल डालेंगे। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। लास्ट में इसमें हम कटी हुई हरी धनिया डालेंगे। चम्मच से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी Hyderabadi khatti Daal बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक ले अल्लाह हाफिज़।